हेलो माई फ्रेंड्स आपका स्वागत है हमारे यूटीब चैनल काड़नी नित्रा खंड में हलका जुकाम है नाक बंद है नीन नहीं आ रही थी सुबह सुबह का मुसंद बिल्कुल छे बज रहे हैं तो मैं कैमला लेकर निकल लिया मेरे का चलिए कुछ आपके लिए वीडिय से जो बादाम ग्रों किये थे उसमें साथ पोदे में ने ग्रों किये थे जिन में से ये एक जिन्दा बचा है अब थोड़ी हजीब आ रही होगी क्योंकि बिल्कुल बंद है मिनी नाक लेकिन कोई बात नहीं वीडियो के लिए तो चली जाएगा तो ये पोदाय देखे एक बचार इसकी सहत बहुत अच्छी है और बहुत अच्छा ये चलना है ज़िए यहां का अट्मोसफिर कोई बुरा नहीं लगा रहा है मुझे तो यह लगा था कि यह बहुत अच्छा थेंड़ा नहीं है जितना कश्मीर या घिवाचल में होता है जहां पर बादाम मिलते हैं लेकिन इसकी हालत ऐसी है कि यह काफी कुछ यहां पर बहुत अच्छे सर्वाइव कर दाया है बहुत अच्छा हो रहा है कि आप कितनी हरी भरी इस पे नहीं नहीं शाखाय निकली हुई है कि अच्छा से ग्रोव कर रहा है यहां तो बादाम को ग्रोव कर सकते हैं कि यहां तापमान बहुत कम नहीं रहता है यहां पर 44 45 46 तक टेपरेशन जाता है गर्वियों में उस पर भी यह जिंदा रहा और सद्यों में तो माइनस दो डिकरी तक जाता है वारे यहां उत्राखंड में तो उपर के इलाखों में तो ओर जादा ठ्टना होता है वारे वहां पर तो वह बादम के पोदे होते भी हैं लेकिन नीचे का इलाके धेरा दून साइड में अरी दौार यहां फे थोड़ा घरम रहता है सद्यों में भी दो डिकरी से नीचे नहीं जाता लेकिन यहां पर बहुत अच्छा हो रहा है तो बस मैं सोचा चलिए आज आपको रिजल्ट दिखाता हूं कि यह किस तरीके का हो रहा है एक साल बाद काफी सुन्दर हो रहा है और अगर आप के यहां भी टेंप्रेचर इसरेंज में हो तो आप भी ग्रोग कर सकते हैं बहुत गरम टेंप्रे है और ग्रोग रहे तो आपके पास भी बचा रहेगा मैं उमीन करता हूं दोसाब को यह मेरा सुन्दर सा बादाम का पौधा पसंद आया होगा और आप भी अगर इस टेंप्रेचर देंच में होगे तो ग्रोग करके देखेंगे मुझे नहीं लगता कि भारत में जादतरी लागों का 46 डिग्री से तादा जाता होगा नहीं लेकिन 46 तक यह सर्वाइव करता है चार में से एक तो बचा ही है तो आप लगा सकते हैं अब बादाम आएंगे या नहीं वो नहीं कहा सकते हूं तो टाइम की साथ पता चलेगा कि जब बादाम आने का टाइम होगा कि सब्सक्राइब करता हूं दोस्तों आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा मेरा वीडियो देखने के लिए शुक्रिया दोस्तों मैं आपके लिए और वीडियो लेकर आता रहूंगा धन्यवाद